नमस्कार, बहुत स्वागत है देख रहे हैं ज्योतिष जरा हटके, आपके साथ मैं हूं आपका astrofriend santosh santoshi. राहू का महापरिवर्तन, राशि है मीन, जिसमें राहू घुसेंगे 30 अक्टूबर को और निकलेंगे 18 मई 2025 को। 18 महीने 18 दिन के लिए राहु का यह संचरण मीन राशि में रहेगा। मीन में बैठ करके राहु हर राशि पर चार तरह से असर डालेंगे, मोटी मोटा मूल रूप से। पहली चीज जहां बैठेंगे वहां, दूसरी पांचवी दृष्टि से, तीसरी सातवीं दृष्टि से और चौथी नौवीं दृष्टि से। हमने बताया मेष वृषभ मिथुन के लिए कि यह राहु का परिवर्तन क्या कमाल करेगा। आज चर्चा होगी कर्क राशि की। कर्क राशि के लिए यह परिवर्तन जो होने जा रहा है वह नवम भाव में होने जा रहा है। नवम भाव हमारे जीवन में लंबी यात्रा, पिता का आयुष, ध्यान दीजिएगा, पिता का आयुष, लंबी यात्रा, धर्म, अतीन्द्रिय ज्ञान, यौन सुख से वैराग्य की दिशा, कुछ अर्थों में हमारे इष्ट और एक प्रकार का सुख, आराम, यह लक्ष्मी भाव है। यह लक्ष्मी भाव है। पंचम और नवम मूल त्रिकोण में आते हैं, तो नवम भाव में कर्क वालों के लिए राहु प्रवेश करेंगे। दसम से आएंगे, लिहाजा एक रिलीफ तो देंगे। जो अब तक आ रहा था स्थिति कार्य क्षेत्र को लेकर के, उसमें आपको आराम मिलेगा, रिलीफ मिल जाएगा। आपके लिए राहु का यह परिवर्तन कार्य क्षेत्र के अलावा अन्य क्षेत्रों में अकस्मात ब्रेक होगा। जैसे जो पिछले 18-19 महीने का आपका संघर्ष था वो संघर्ष खत्म हो जाएगा, तो आपको लगेगा कि भगवान ने क्या किया, प्रकृति ने क्या किया, तो हमारी मेहनत से हमको कुछ मिल गया। कि रगड़े हैं आप, भगवान कुछ करबे नहीं किया 18 महीना, अब हो गया, राहू हट गया, तो अब एक बार आपका पैर ऊपर उठ जाएगा। धर्म के प्रति विमुखता आएगी नवम में बैठने से। यात्रा के दौरान परेशानी, लंबी यात्रा में चोट चपेट की संभावना, यात्रा में मूल्यवान वस्तु की चोरी होने होने की आशंका और तमाम प्रकार से अड़चने आ सकती हैं। कुछ अर्थों में धन अपव्यय भी हो सकता है। गर्भवती स्त्रियों के लिए अकस्मात कुछ नुकसान की संभावना बन सकती है अगर उनकी चंद्र राशि अथवा लग्न कर्क है। ये तो रहा नवम में उपस्थिति का फल। अब इनकी पहली पांचवी दृष्टि यहां से आपकी राशि कर्क पर जाएगी। तो चंद्रमा के घर को देखना यह आपकी मन स्थिति और शारीरिक स्थिति को हिला देगा, क्योंकि चंद्रमा आपके मन का भी कारक है और तन का भी कारक है। कर्क के लिए कर्क एक स्पेशल केस है, कर्क राशि एक स्पेशल केस होता है, ऐसा और किसी के साथ नहीं हो सकता कि आपके तन और मन का एक ग्रह कारक बन जाता है चंद्रमा। ये आप स्पेशल हैं इस मामले में। तो आपके दोनों चीजों पर इसका अटैक है, तो अचानक से जैसे झटके आएंगे आपको, अचानक से जैसे आपको झटके आएंगे, अचानक आपका कुछ झटका सा आया अचानक एकदम से, आप कुछ संभाल नहीं पा रहे, झटका आया। कुछ अचानक बीमारी आपके सामने निकल आई, आप बीमार पड़ गए, आप अब क्या कर सकते हैं, कुछ बीमारी निकल आई। तो इस प्रकार की स्थिति अचानक आपके द्वारा आपके जीवन में घटित हो सकती है। आपके फैसले आपके विरुद्ध जा सकते हैं, आपने आपने ही निर्णय लिया और वो आपके विरुद्ध चला गया।
आपका आपके ऊपर से ही नियंत्रण जैसे कुछ हद तक समाप्त सा होगा। तमाम ऐसे फैसले इन 18 महीनों में आप लेने वाले हैं 2025 मई तक, जिस पर बाद में आपको खूब पछताना पड़ेगा। स्पेशली आपके व्यक्तिगत इमोशन से जुड़े हुए फैसले, बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड का चयन या ब्रेकअप या जो भी हो, व्यक्तिगत मामलों में, शादीशुदा ज़िंदगी को लेकर, लव लाइफ को लेकर, ये व्यक्तिगत मामले हो गए, या किसी बहुत क्लोज फ्रेंड जिसका ओनली फ्रेंड जो होते हैं, ऐसे लोगों के साथ भी। तो ये चीज़ें हो सकती हैं आपको। ये एक तो ये हो गया पांचवी दृष्टि। सातवीं दृष्टि से यहां से राहू थर्ड हाउस को देखेगा, तो आपके जो नियर एंड डियर रिश्ते हैं, जिनमें मुख्यतः भाई बहन, सगे और मौसेरे और चचेरे और फुफेरे और जो भी भाई बहन जिनसे आपकी बहुत ज़्यादा बॉन्डिंग होगी, उनके साथ रिश्ते को तल्ख कर देगा। उसमें तमाम अन्यथाएं आ जाएंगी। आप किसी और संदर्भ में बात करेंगे, वो किसी और संदर्भ में आपकी बात को ले लेंगे और रिश्ता कटु बन जाएगा, दुखदाई बन जाएगा, आपके लिए दुखदाई रिश्ता बन जाएगा। ये चीजें हो सकती हैं और बड़ी शिद्दत से हो सकती हैं। सप्तम दृष्टि है, आपका तमाम पराक्रम व्यर्थ चला जाएगा। आप बहुत मेहनत किए और रिजल्ट एकदम से शून्य होगा। पराक्रम भाव है ना थर्ड हाउस, ये प्रैक्टिकल लॉजिक बता रही, तुक्का नहीं है। ये होगा मतलब होना है, इससे आप भाग भी नहीं सकते। आप देखेंगे कि इनकी सारी तीनों दृष्टियां 5 7 9 तीनों आपके इमोशन पर अटैक कर रही हैं। आप देखेंगे क्योंकि आप खुद ही तन, तन और मन से आप चंद्रमा हैं, तन और मन से आप चंद्रमा हैं, तो ये, ये प्रभाव अचानक से होगा, ये एकदम से 30 अक्टूबर से शुरू हो जाएगा। अब इनकी नवम दृष्टि पर हम अगर प्रकाश डालें तो कर्क वालों के लिए नवम दृष्टि से राहु वृश्चिक राशि को देखेगा, जो कि आपके पंचम भाव की राशि है।
अब यहां आकर के ये शिक्षा, प्रेम संबंध और संतान, तीन मुख्य विषयों पर अटैक करेंगे। ये तीन मुख्य विषय हैं, इस पर आपको ध्यान देना होगा। ये आपके लिए चिंता का विषय रहेगा, क्योंकि अकस्मात रिश्ता यहां पर टूटने जा रहा है, शिक्षा यहां पर रुकने जा रही है, कोचिंग यहां से छूटने जा रही है। अचानक से पापा का ट्रांसफर आ गया, आपकी राशि कर्क है, जाइए शिक्षा प्रभावित। अचानक आप बीमार पड़ गए, पेट में अल्सर निकल आया, पथरी निकल आया, जाइए शिक्षा प्रभावित। This is what, this is Rahu, it is. आपका यही ये ये चीज ये समझने की विषय है। राहु इस प्रकार से अटैक करता है, राहु इस प्रकार से अटैक करता है, ऐसे राहु चोट लगाता है, आपको भागने भी नहीं देता है, घेर करके आपको परेशान करता है। तो भैया ये हमने तीनों दृष्टियां बता दिया है। अब उपाय क्या करना, कर्क वालों को बजरंग बली के शरण में हम ले जाएंगे आपको। जितना हो सके आप अपनी कुंडली के पंचम दशम को बलवान कर लीजिए, मंगल को पूजिए, मंगलवार का व्रत करिए, सात्विक आहार ग्रहण करिए, बड़ों का आशीर्वाद लीजिए। घर में हर मंगलवार शनिवार की शाम सुंदरकांड का पाठ हो और बिल्कुल नॉनवेज बिल्कुल बंद कर दीजिएगा। और पत्थर सत्यानाश करता है, कोई पत्थर ना पहनिएगा। धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया। ज्योतिष सीखने के इच्छुक लोग हमारे नए वेंचर एस्ट्रो लक्ष्मी, जिसका आप लोग लिंक देख सकते हैं, कमेंट बॉक्स में जा कर के देख सकते हैं, और फेसबुक, यूट्यूब और इंस्टाग्राम तीनों जगह आप लोग इसको फॉलो कर लीजिएगा। अगला अपडेट वहीं मिलेगा ज्योतिष सीखने के लिए एस्ट्रो लक्ष्मी। नमस्कार, श्री राधे।